हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या होने वाला है, देखिए हम लोग वेव्स एंड एकाउस्टिक जो आप लोगों का चैप्टर है उसका रिवीजन कर रहे हैं, जिसमें मैं आप लोगों को पार्ट वन प्रोवाइड करवा चुकी हूँ। आज हम लोगों का ये पार्ट टू होने वाला है और आज हम लोग इसको रिवाइज करेंगे, कुछ आगे बढ़ेंगे। ओके, तो देखिए हम लोग आज wave स्पीड और एनर्जी स्पीड के बारे में देख लेते हैं, ये क्या होता है। ओके, तो ये मैं आप लोगों को कल के वीडियो में बता दी थी, y equal to f of a x plus minus b t form होता है wave का। ओके, और अगर आप लोगों से पूछा जाए इसका wave वेलोसिटी क्या है, देखिए इस टाइप से कोई भी फंक्शन दिया हुआ है, y इक्वल टू कोई फंक्शन दिया हुआ है x plus b minus t का, और पूछा जा रहा है इसमें wave, wave स्पीड या फिर एनर्जी स्पीड क्या होगा, तो देखिए आप लोगों को क्या करना है, coefficient of t divided by coefficient of x. तो टी का इसमें कोफिशिएंट क्या है, इसमें बी है तो यहाँ बी हो जाएगा, और कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या आप लोग का ए है तो यहाँ बी बाई ए हो जाएगा। तो आप लोग प्लीज़ इसको याद रखिएगा, wave स्पीड और एनर्जी स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है। क्या फॉर्मूला होता है, coefficient of t divided by coefficient of x. Okay, wave speed का फॉर्मूला याद हो गया, क्या होता है, coefficient of, coefficient of t divided by coefficient of x. Next देखिए आप लोग का, देखिए अगर आप लोग का a x plus b t है या फिर minus a x minus b t है, तो देखिए ए का भी साइन यहाँ पॉजिटिव है और बी का भी साइन पॉजिटिव है, और इसमें ए का भी साइन निगेटिव है और बी का भी साइन निगेटिव है। कहने का मतलब है जब सेम साइन होगा, मतलब ए भी, ए भी पॉजिटिव बी भी पॉजिटिव, ए भी निगेटिव बी भी निगेटिव, मतलब दोनों के दोनों सेम साइन होंगे ना, तो wave जो होगा आप लोग का वो ट्रेवल करेगा निगेटिव एक्स डायरेक्शन में। ओके, तो आ, आप लोग को पता होना चाहिए किस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है wave वगैरह सब। ओके, तो आप लोग का wave जो है ना वो निगेटिव एक्स डायरेक्शन में ट्रेवल करेगा। अगर एक देखिए ए पॉजिटिव है बी निगेटिव, इसमें ए निगेटिव है बी पॉजिटिव, मतलब डिफर साइन है, तो डिफर साइन रहेगा तो आप लोग बोल सकते हैं wave जो है ना आप लोग का वो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है। तो यहाँ अभी तक आप लोग क्या सीखे, अभी तक आप लोग सीख लिए wave वेलोसिटी। अगर कोई पूछेगा तो बता दीजिएगा वो coefficient of t divided by coefficient of a, sorry coefficient of t divide by coefficient of x. अगर कोई पूछेगा ये कोई भी इक्वेशन देके ये आप लोग का एक्स पॉजिटिव एक्स में wave ट्रेवल कर रहा है या फिर निगेटिव wave निगेटिव एक्स में, तब आप लोग आसानी से बता सकते हैं ये सभी को, ये सभी साइन देख के। ओके, तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। देखिए एक क्वेश्चन से मैं आप लोग को समझाती हूँ। यहाँ क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, y equal to ten upon five plus x minus two t का होल स्क्वायर। अगर आप लोगों से कोई पूछेगा इसमें आप लोग का wave वेलोसिटी क्या है, तो क्या करना है, wave velocity coefficient of t divided by coefficient of x. तो कोफिशिएंट ऑफ टी यहाँ से क्या आ जाएगा, कोफिशिएंट ऑफ टी है आप लोग का दो और कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या आप लोग का वन, तो मतलब टू बाई वन, मतलब आप लोग का टू मीटर पर सेकेंड आंसर हो जाएगा। ओके, अगर आप लोगों से इसका वी पूछे जाए, वी पूछा जाएगा wave वेलोसिटी, तो आप लोगों का हो जाएगा टू मीटर पर सेकेंड। यही अगर मैं आप लोगों से wave वेलोसिटी पूछ ली, अगर मैं आप लोगों से एम्पलीट्यूड पूछ रही हूँ, ओके, तो एम्पलीट्यूड क्या होगा, तो देखिए एम्पलीट्यूड जो होगा ना आप लोगों का, तो एम्पलीट्यूड वहाँ पे होता है जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट जो है ना वो मैक्सिमम होता है। ओके, एम्पलीट्यूड किसको बोलते हैं? एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट जो होगा ना वो मैक्सिमम होता है ना, उसी को आप लोग बोलते हैं एम्पलीट्यूड। तो एम्पलीट्यूड पूछा जा रहा है और डिस्प्लेसमेंट को मैक्सिमम करना है। तो आप लोग को अगर इसको मैक्सिमम करना है तो नीचे वाले टर्म को मिनिमम करना होगा। तो नीचे वाले मिनिमम, नीचे वाले टर्म को मिनिमम करने का क्या तरीका है, आप लोग इस पूरा को अगर जीरो कर देते हैं तो आप लोग का नीचे वाला टर्म जो हो जाएगा वो मिनिमम हो जाएगा। तो आप लोग का अगर ये जीरो हो गया तो फाइव बाई टेन मतलब दो, मतलब इसका एम्पलीट्यूड क्या आ जाएगा, एम्पलीट्यूड आ जाएगा दो मीटर। ओके, अगर मैं आप लोगों से ये पूछूं ये आप लोगों का किस डायरेक्शन में wave ट्रेवल करेगा, तो देखिए एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है। तो अगर एक डिफर साइन रहता है, देख लीजिए यहाँ पे, अगर एक पॉजिटिव एक नेगेटिव आप लोग का डिफर साइन है तो ये पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में ट्रेवल करेगा। तो ओके, एक एग्जांपल देके मैं आप लोगों को सभी कुछ समझा दी जो इससे पहले मैं पढ़ाई। अब हम लोग आगे देखेंगे। देखिए ये है आप लोगों का सिमेट्रिक पल्स। सिमेट्रिक पल्स क्या होता है, अगर y of x equal to y of minus x के बराबर हो जाता है तो ये आप लोगों का सिमेट्रिक पल्स हो जाता है। ओके, अब ये सब हटाइए, आगे देखिए आगे क्या दे रहा है आप लोगों का। आगे है आप लोगों का हार्मोनिक wave. तो हार्मोनिक wave का इक्वेशन देख लीजिए। तो हार्मोनिक wave का इक्वेशन क्या होता है, y equal to A sine k x plus minus omega t plus minus phi. तो अगर मैं आप लोगों से wave स्पीड पूछूं तो मैं आप लोगों को थोड़ी देर पहले सिखाई wave स्पीड कैसे निकालते हैं, coefficient of t divided by coefficient of x. तो कोफिशिएंट ऑफ टी क्या है, ओमेगा है, और कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या आप लोग का के है। तो wave स्पीड क्या हो जाएगा, ओमेगा अपॉन के। तो ओके, आप लोगों से wave स्पीड अगर पूछा जाएगा तो आप लोग आसानी से बता दीजिएगा। और ये lambda equal to v into T होता है, ये भी आप लोगों को पता ही होगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, ये आप लोगों का एक इक्वेशन है, y naught equal to A sine omega t plus phi. तो ये आप लोगों का प्रूफ है। ओके, तो इस पर उतना ध्यान नहीं दीजिए, आप लोग को ये याद याद रखना है। Y equal to A sine two pi by T into T minus two pi by lambda into x plus phi. तो देखिए ये जो टू पाई बाई टी है ना, ये क्या है आप लोग का, ये है आप लोग को ओमेगा। तो आप लोग को ये छोटी छोटी टर्म पता होना चाहिए, क्योंकि अगर एक इक्वेशन देके आप लोगों से कुछ भी पूछा जाएगा ओमेगा या फिर कुछ भी, तो आप लोग आसानी से बता दीजिएगा। ओके, तो ये आप लोगों का ओमेगा क्या होता है, ओमेगा होता है टू पाई अपॉन टी। तो टू पाई अपॉन टी को ओमेगा लिख सकते हैं, और ये टू पाई अपॉन लेमडा है, ये क्या है, तो ये है आप लोगों का के। तो अगर मैं आप लोगों का जनरल इक्वेशन पूछूँ हार्मोनिक wave का, तो आप लोगों का क्या हो जाएगा, y equal to A sine omega t minus k x plus phi. और ये जो आप लोगों का पूरा omega t minus k x plus phi है ना, ये क्या है, ये पूरा टर्म आप लोगों का omega t minus k x plus phi जो है, ये आप लोगों का है फेज। ओके, ये पूरा टर्म आप लोगों का फेज है, और ये जो फाई जो है ना, ये फाई आप लोगों का है initial phase. Okay, when t equal to zero, ये आप लोगों का है इनिशियल फेज।
तो देखिए ये के जो होता है ना, के के क्या होता है, ये के जो है आप लोग का के टू पाई अपॉन लेमडा, तो K equal to two pi by lambda wave number होता है। तो अगर आप लोगों से कोई इक्वेशन देके wave नंबर पूछेगा तो आप लोग के देख लीजिएगा, K equal to two pi by lambda कर लीजिएगा। ओके, ये आप लोग का के है wave नंबर, wave नंबर होता है टू पाई अपॉन लेमडा, ये है omega, omega equal to two pi upon T, ये, ये तो पता ही होगा T equal to two pi by omega, तो यहीं से आता है omega equal to two pi upon T. Okay, ये सभी बेसिक बेसिक बात है। देखिए यहाँ पे omega equal to two pi upon T है और lambda equal to V into T, ये सभी आप लोग पता रखिएगा। ओके, ये है क्या हम लोग का, ये है आप लोग का equation, equation for harmonic wave. Okay, तो अगर आप लोगों से कोई हार्मोनिक wave का इक्वेशन पूछेगा तो, तो पता चल ही गया। अब नेक्स्ट देखिए आगे क्या है, यही आप लोग को ओमेगा इक्वल टू दिस और V equal to lambda equal to V into T होता है, तो V equal to lambda by T हो जाएगा और इसको चेंज करके लिखा गया हुआ है। ओके, तो देखिए इसमें कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, ये एक जनरल इक्वेशन दिया हुआ है। अगर मैं आप लोगों से इसमें एम्पलीट्यूड पूछेंगे तो एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। देखिए इसको तो आप लोग क्या कीजिएगा, y equal to A sine omega t plus K x लिख लीजिएगा। ओके, तो ए आप लोग का एम्पलीट्यूड ये हो जाएगा। अब लेमडा पूछा जा रहा है तो लेमडा क्या है, देखिए तो लेमडा जो लेमडा का वैल्यू निकालना है ना, तो आप लोगों को ए इक्वल टू यहीं से कंपेयर कर लीजिए, या फिर देखिए A equal to sine omega t minus K x होता है ना, तो आप लोग एक्स वाला जो टर्म है ना एक्स के साथ, वो आप लोग का के वाला टर्म हो जाएगा। ओके, और के, के पता है तो K equal to two pi by lambda, तो आप लोग यहाँ से lambda equal to two pi upon K करके आसानी से निकाल सकते हैं। ओके, फ्रीक्वेंसी भी निकाल सकते हैं और भी भी निकाल सकते हैं और इनिशियल फेज फाइव भी निकाल सकते हैं। ओके, तो यहाँ आप लोग का फाइव जो है वो जीरो है। तो आप लोग इसी तरीके से आप लोग से कुछ ही पूछा जाएगा तो आप लोग निकाल लीजिएगा। और ये आप लोग को याद क्या क्या रखना है, आप लोग को याद रखना है wave स्पीड। Wave स्पीड क्या होता है, coefficient of T divide by coefficient of X. और क्या याद रखना है, और आप लोग को याद रखना है omega equal to two pi upon T, K equal to two pi upon lambda, और के जो है आप लोग का वो wave नंबर है। ओके, ये सब बेसिक बेसिक बात आप लोग को पता होना चाहिए। ये एक इक्वेशन देके पूरा कुछ पूछा गया हुआ है, ओमेगा पूछा गया हुआ है और omega equal to two pi upon T होता है और ये two pi one by T जो होता है वो एफ होता है, तो ये omega equal to two pi F, ये सभी कुछ आप लोग याद रखिएगा। ओके, तो ये सभी कुछ देख लिए आप लोग, K equal to K equal to two pi upon lambda होता है, omega equal to two pi upon T और टू पाई एफ के बराबर होता है, और V equal to lambda upon T और वन बाई टी एफ के बराबर होता है। ये सब कुछ देख लिए। अगर आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछूँगी मैं इससे amplitude, lambda, F, V, phi, तो आप लोग सब कुछ बता दीजिएगा। तो देखिए मैं आप लोगों को इसका आंसर नहीं बताऊंगी, ये आप लोग के लिए होमवर्क क्वेश्चन है। आप लोग अभी इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका आप लोग कमेंट सेक्शन में इसका एम्पलीट्यूड देखिए क्या क्या होमवर्क में बताना है आप लोग को। इसका एम्पलीट्यूड बताना है, इसका लेमडा बताना है, इसका फ्रीक्वेंसी बताना है, इसका भी बताना है, इसका फाई बताना है। जो भी स्टूडेंट ये पूरा सब कुछ कमेंट कर देंगे मैं समझ जाऊंगी वो समझ गए। आप लोग को देख लीजिए एक एग्जाम्पल, आप लोग इसका एग्जाम्पल का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर कोई भी प्रोसेस भूल जाइएगा तो आप लोग इसी तरीके से कर लीजिएगा। ओके, के इक्वल टू ये होता है, ओमेगा ये होता है, भी इक्वल टू ये होता है। देखिए एक क्वेश्चन आप लोग जरूर बनाइएगा ताकि आप लोगों को समझ में आ जाएगा, नहीं तो सिर्फ वीडियो देखिएगा तो कुछ नहीं होने वाला है। प्लीज़ एक क्वेश्चन तो प्रैक्टिस कर ही लीजिएगा। और जो स्टूडेंट ये सभी क्वेश्चन का राइट आंसर मतलब कमेंट करेंगे जितना जल्दी, सबसे पहले जो फर्स्ट फाइव स्टूडेंट का नाम लिया जाएगा। ओके, जो भी पाँच स्टूडेंट इसके आंसर को कमेंट कीजिएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, जल्दी कीजिएगा आप लोग। ओके, देखिए देखिए wave वेलोसिटी तो आप लोग को समझ में आ गया। अब wave वेलोसिटी समझ में आ गया तो अब पार्टिकल वेलोसिटी बताना है। तो देखिए पार्टिकल वेलोसिटी क्या होता है, negative of wave velocity into slope of y versus x curve. Okay, y slope of y versus x curve. तो आप लोगों को पता होगा स्लोप क्या होता है, d y upon d x, और माइनस ऑफ wave वेलोसिटी है तो wave वेलोसिटी भी है, तो आप लोग का ये पार्टिकल वेलोसिटी पूछेगा तो minus v times of del y upon del x. Okay, या फिर d y upon d x. Okay, ये आप लोगों का है। तो ये आप लोग का y equal to A sine omega t दिया हुआ है, तो आप लोग का पार्टिकल वेलोसिटी निकालना है, तो आप लोगों को क्या करना होगा, d y by upon d t निकाल, d y upon d x निकालना होगा। ओके, और आप लोग आसानी से निकाल सकते हैं। अब देखिए ये बस ये याद रखिए ना, यही काफ़ी है। आप लोग को पार्टिकल वेलोसिटी पूछेगा तो ये करना है। ओके, अब आगे देखिए, देखिए ये तो रिवीजन वीडियो है ना, तो आप लोग को मैं रिवीजन के हिसाब से ही बताऊंगी। यही है आप लोगों का पार्टिकल वेलोसिटी की है minus v of d y upon d x, इसको याद रखिएगा। और d y upon d x क्या है, slope of y versus x curve. अब आगे देखिए, अब फेज देख लीजिए, फेज क्या होता है, ये आप लोग को मैं पहले ही बता दी। ये आप लोग को फेज होता है, ये आप लोग का वाई जो है डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल होता है, omega equal to two pi upon T होता है और k equal to two pi upon lambda होता है। ओके, अब नेक्स्ट देखिए, ये y equal to A sine omega t minus k x में omega t minus k x है जो फेज है, एक्स जो होता है फिक्स होता है, पार्टिकल फिक्स। ओके, ये देखिए ये रिलेशन वगैरह सब याद रखिए किसमें क्या रिलेशन है, तो आप लोग ये याद रखिएगा delta phi equal to two pi upon lambda into two, relation between phase difference time difference for same particle. Same particle के लिए फेज डिफरेंस और टाइम डिफरेंस में रिलेशन है, तो आप लोग देख लीजिए delta phi equal to two pi upon T into delta t होता है, और टू पाई अपॉन टी क्या होता है आप लोग को मैं थोड़ी देर पहले बताई हूँ, के equal to two pi upon lambda बताई थी और omega equal to two pi upon T बताई थी। ओके, तो आप लोग इस रिलेशन को याद रखिएगा। ओके, तो रिलेशन पता चल गया आप लोगों को क्या रिलेशन होता है, delta phi equal to two pi upon T into delta t. अब देखिए नेक्स्ट, बहुत सारे एग्जाम्पल भी नोट्स में करवाया गया हुआ है, लेकिन मैं सब कुछ नहीं बताती हूँ आप लोगों को, आप लोगों को सिर्फ क्वेश्चन मतलब कि थ्योरी ही बताती हूँ। देखिए अगर same phase and opposite phase में ये देख लीजिए, तो ये क्या होता है आप लोगों को, तो बस आप लोग को ये याद रखना है। देखिए अगर पार्टिकल सेम होगा तो आप लोगों का ये रिलेशन है, अगर डिफरेंट पार्टिकल होगा टी फिक्स है तो आप लोग का ये रिलेशन है। तो ये दोनों रिलेशन याद रखिएगा। फाई देखिए ये जो phi equal to k delta x वाला सभी को याद रहता है। ओके, डिफरेंट पार्टिकल के लिए अगर पार्टिकल सेम होगा तो आप लोग को phi delta phi equal to two pi upon T into delta t होगा, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्या है आगे, देखिए यहाँ से आप लोगों को जो पढ़ना है ना, इसे मॉडल पेपर में भी क्वेश्चन पूछा गया हुआ है। तो देखिए यहाँ से आप लोग का थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में ये सभी बताऊंगी। अगर आप लोगों को wave एंड एकाउस्टिक का रिवीजन वीडियो अच्छा लग रहा होगा, मैं आप लोगों को पार्ट वन प्रोवाइड करवा चुकी हूँ, पार्ट टू भी आज प्रोवाइड करवा दी। आप लोग को अगर अच्छा लग रहा है तो आप लोग बोलिएगा, नेक्स्ट पार्ट भी अपलोड कर देने के लिए मैं कर दूंगी। ओके, तो चलिए thanks for watching my video and thanks for coming Supriya education hub. Okay bye, take care, पढ़ाई करते रहिएगा, आप लोग का एग्जाम बहुत ही नज़दीक है। और ये आप लोग का wave एंड एकाउस्टिक का जो मैं रिवीजन वीडियो का सीरीज चला रही हूँ, ये आप लोगों को कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर नेक्स्ट वीडियो चाहिए तो जल्दी से जल्दी कमेंट कीजिएगा, आप लोग जितना जल्दी कमेंट कीजिएगा उतना ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो बना के आप लोग के लिए अपलोड किया जाएगा। ओके, तो चलिए thanks for watching my video. Okay, thank you, bye.